हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों, आज हम सभी सॉल्व करेंगे हमारे विषय सामाजिक ज्ञान सप्ताह तेईस कक्षा पाँच की वर्कशीट। पाठ है बच्चों, वायु परिवहन अंतरिक्ष की ओर। तो बच्चों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बच्चों, पहला प्रश्न है, अंतरिक्ष यान क्या होता है? तो आप सभी अपना उत्तर यहाँ लिखेंगे। अंतरिक्ष यान, सॉरी, अंतरिक्ष में जाने योग्य विमान को अंतरिक्ष यान कहा जाता है। ठीक है बच्चों, अगला है अंतरिक्ष में जाने वाले सबसे पहले अंतरिक्ष यान का नाम लिखिए। तो बच्चों, सबसे पहला कौन सा अंतरिक्ष यान गया था अंतरिक्ष में? तो यहाँ लिखेंगे स्पुतनिक। अंतरिक्ष में जाने वाली सबसे पहली महिला का नाम लिखिए। तो बच्चों, अंतरिक्ष में सबसे पहली महिला कौन सी गई थी? वैलेंटीना टेरेशकोवा। ये पहली महिला है जो कि अंतरिक्ष में गई थी। अगला है बच्चों, अंतरिक्ष यात्री नील आर्मस्ट्रांग ने किस तारीख में चाँद पर पहला कदम रखा था? तो बच्चों, उन्होंने लिख रखा था अपना कदम पहला चाँद पर 21 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर में। किस देश में पहला अंतरिक्ष स्टेशन तैयार किया गया? तो बच्चों, रूस में अंतरिक्ष स्टेशन पहला तैयार किया गया। अगला प्रश्न है बच्चों, उचित मिलान कीजिए। अंतरिक्ष में जाने वाला पहला व्यक्ति है यूरी गागरिन। अंतरिक्ष में पहला जीवित प्राणी कौन गया था बच्चों? लाइका नाम का कुत्ता। चाँद का, चाँद पर पहुँचने वाला पहला व्यक्ति कौन था? नील आर्मस्ट्रांग। और पहला अंतरिक्ष स्टेशन जो कि रूस में बनाया गया था वो सन 1971 में बनाया गया था। अगला है बच्चों, जीवन कौशल। अपने घर के सदस्यों से बिना बोले संकेतों द्वारा बात कीजिए, बाद में इस दौरान होने वाली कठिनाइयों की उनके साथ चर्चा कीजिए। देखिए बच्चों, जो लोग सही से सुन नहीं पाते, बोल नहीं पाते, ठीक है, वो सांकेतिक भाषा का प्रयोग करते हैं। तो देखिए बच्चों, आप सभी को यहाँ बोला गया है कि आप सभी अपने माता-पिता से, भाई-बहन से, परिवार के जो सदस्य हैं उनसे आप सभी संकेतों द्वारा बात करनी है। और बच्चों, इन इस बात को करने के दौरान सांकेतिक भाषा में हम जो बात करेंगे, इसके दौरान हमें किन-किन परेशानियों का सामना करना पड़ा या क्या-क्या हमें कठिनाइयाँ आई हैं, उन्हें हमें यहाँ लिखना है। तो पहला लिखेंगे बच्चों, किसी संकेत या इशारों का कुछ और सोचना। दूसरा बच्चों, किसी संकेत को ना समझ पाना। और तीसरा है बच्चों, कुछ बातों को इशारों के माध्यम से नहीं बता पाना। ठीक है बच्चों, तो इस तरह की कुछ हमें परेशानियों का सामना करना पड़ा। अगला है ध्वनि प्रदूषण। एक कागज़ पर उन चीज़ों के नाम लिखिए जिनसे बहुत ज़्यादा शोर होता है, जैसे लाउड स्पीकर, कार, हॉर्न, बड़ी मशीनें, कारखाना, ट्रक आदि। अगला है बच्चों संस्कारशाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। अपने लक्ष्य पर ध्यान देना है। खाना पीना, रोज़ कम से कम एक गिलास गर्म दूध का आप सभी पिएं। गतिविधि, एक दिन में आप कितने गिलास पानी पी सकते हैं, इसके लिए तीन दिनों की एक सूची तैयार करें। खेल, अपनी पसंद का कोई भी घर में खेले जाने वाला खेल खेलें, जैसे लूडो, चेस, कैरम। दैनिक दिनचर्या, निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें। खूब पानी पिए और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। तो बच्चों, इस तरह से आप सभी को अपनी वर्कशीट को हल करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों, अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक बटन दबा करके सभी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिखकर बताएँ कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा। और बच्चों, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से जाइए लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।